Hello friends, welcome to my channel. और आज मैं इंस्टेंट पाव भाजी की रेसिपी आपके लिए लेके आई हूँ और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है। ये मैंने कैसे बनाई है, अगर आप सीखना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये देखिए, मैंने एक कटोरी मटर, दो टमाटर और कुछ आलू जो हैं, इनको मैं प्रेशर कुकर में अच्छे से उबाल लूँगी ताकि मैश करने में आसानी हो। तो चलिए मैं उबालने रख देती हूँ। और ये देखिए, मैंने तीन शिमला मिर्च और तीन बड़े प्याज और दो टमाटर को काट के रख दिया है। तो देखिए, इस तरीके से मैंने सारी सब्जियां काट दी हैं। और चलिए, अब मैंने तेल गरम करने रख दिया था, रिफाइंड में बना रही हूँ मैं ये। और मैंने सबसे पहले मैं प्याज फ्राई करूँगी, तो इसको हल्का सा कलर चेंज हो जाए बस इतना ही फ्राई करूँगी। तो बस थोड़ी देर ही फ्राई करना है, ज़्यादा इसको ब्राउन नहीं करना है प्याज को। तो ये देखिए, थोड़ा सा कलर चेंज हो चुका है। अब हल्दी डाल दी है मैंने, कश्मीरी लाल मिर्च डाल दी है मैंने, धनिया पाउडर डाल दिया है। मैं थोड़ा थोड़ा ही मसाला डाल रही हूँ अभी, और नमक भी डाल दिया है मैंने, क्योंकि मैं पाव भाजी मसाला भी मिलाऊंगी इसमें, इसलिए मैंने अभी थोड़ा थोड़ा ही मसाला डाला है। तो अब मैं एक बड़ा चम्मच डालूंगी पाव भाजी मसाला और थोड़ा सा और डालूंगी। तो ये मैंने डाल दिया है मसाले। अब मैं इसको कर दूंगी अच्छे से मिक्स। तो ये बहुत ही बढ़िया और टेस्टी बनेगा। और जो मैंने सब्ज़ी उबालने के लिए रखी थी वो भी उबल चुकी है। तो चलिए, ये भी फ्राई हो चुका है। तो अब मैं टमाटर डाल देती हूँ और इसको भी मसाले में अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और थोड़ा सा टमाटर सॉफ्ट हो जाएं तब तक इसको पकाऊंगी। और ये बहुत ही आसान रेसिपी है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो चलिए, अब मैं डाल देती हूँ शिमला मिर्च और इसको भी अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको भी थोड़ी देर मैं ऐसे ही पकाऊंगी। तो चलिए, अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ इसे मैं। और तो ये देखिए, जो सब्ज़ियाँ मैंने उबालने के लिए रखी थी वो अच्छे से उबल चुकी हैं। और इसे मैं कड़छी से इसी तरीके से मैश कर लूँगी। तो चलिए, इसे मैश कर लेती हूँ मैं। तो ये देखिए, मैंने कर दिया है मैश। और अब इधर भी जो है मसाला पक चुका है, शिमला मिर्च टमाटर का बढ़िया, ये देखिए सॉफ्ट हो चुकी है शिमला मिर्च भी। तो अब इसमें मैं डालूँगी एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी। तो इसको भी कर दूँगी मैं अच्छे से मिक्स।
तो ये देखिए मिक्स कर दिया है मैंने। और अब मैं डालूँगी इसमें सब्ज़ी जो मैंने उबाल के रखी है। तो चलिए मैं इसको मिक्स कर देती हूँ उसमें, इस मसाले में। तो ऐसे ही मैं सारी जो है सब्ज़ी को मिक्स कर दूँगी मसाले में। तो ये जो तरीका मैं आज आपको बता रही हूँ बहुत ही ज़्यादा आसान है और बहुत ही कम समय में बन जाता है पाव भाजी। और ये देखिए मैंने मिक्स कर दिया है और अच्छे से इसको मिक्स करने के बाद तब मैं इसमें पानी डालूँगी। तो ये देखिए मैंने मिक्स कर लिया था और अब थोड़ा पानी डाला है मैंने और इसको भी मैं एक बार अच्छे से मिक्स कर लूँगी और थोड़ी देर ऐसे ही पकाऊँगी। तो ये देखिए बढ़िया जो है पक चुकी है पाव भाजी। और अब मैं इसमें डाल दूँगी धनिया, हरा धनिया काट के, ये देखिए। और इसको भी कर दूँगी एक बार अच्छे से मिक्स और कर दूँगी सर्व। तो ये देखिए क्या बढ़िया पाव भाजी बन चुकी है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है ये। और फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो Like और शेयर ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को नई वीडियोस देखने के लिए। तो नई वीडियो लेके मैं आपके लिए जल्दी आऊँगी, तब तक के लिए बाय।